Dear students, आज से हम एक नई सीरीज़ स्टार्ट करने वाले हैं और इस सीरीज़ में हम जेई के जो प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन हैं, JEE main और एडवांस के टॉपिक वाइज हम क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे, ठीक है। और हमारा प्रयास होगा कि हम जल्दी से जल्दी इन वीडियोस को लाएं ताकि जो बच्चे जेई के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं उनको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस अगर दिखेंगे विद सॉल्यूशन तो उनको कंसेप्ट को क्लियर करने में मदद मिलेगी। प्लस एक एक्स्ट्रा चेक भी होगा कि हम जो पढ़ रहे हैं वो सही डायरेक्शन में जा रहा है या नहीं जा रहा है, ठीक है। तो ये जो क्वेश्चन सीरीज स्टार्ट करने वाले हैं हम आज से, ये बच्चे के लिए बहुत बेनिफिशियल होने वाली है। तो प्लीज़ इसको रोज़ देखें और हम जितने भी लोग फैकल्टी हैं न्यूक्लियॉन पे, सब हम कोशिश करेंगे कि रोज़ एक वीडियो हमारा पोस्ट हो यूट्यूब पे, ठीक है। तो आज जो हम इसमें एक चीज़ और हम करेंगे कि क्वेश्चन का डिस्कशन हम कंप्लीट एक्सटेंट तक करेंगे, यानी कि अगर बच्चे को उस टॉपिक से रिलेटेड कुछ नॉलेज हम एक्स्ट्रा दे पाएँ तो वो हमारे लिए अच्छा होगा, ठीक है, हमें उसमें अच्छा लगेगा, ठीक है। तो JEE main दो हज़ार तेरह, यहाँ इस ईयर से JEE main का कंसेप्ट स्टार्ट हुआ था, एडवांस और मेन, ठीक है। उससे पहले जेई का जो पैटर्न था वो था ए I triple E और जेई का एग्जाम, ठीक है। <coughs> बाद में इसको कर दिया दो फेज में, JEE main और एडवांस। तब से लेके अभी तक बहुत सारे चेंजेस आ गए हैं एग्जाम पैटर्न में, पर दो हज़ार तेरह was the first year when main and advance pattern was introduced. तो इसमें हम क्वेश्चन देख रहे हैं सॉलिड स्टेट चैप्टर से, ठीक है। क्वेश्चन है which of the following exist as covalent crystal in solid state, ठीक है। अब देखिए सॉलिड स्टेट का जो पहला पॉइंट है उसमें जो सॉलिड के टाइप है, सबसे पहला तो है मेटेलिक सॉलिड, ठीक है। मेटेलिक सॉलिड जैसे एग्जांपल सिल्वर हो गया, आयरन हो गया, गोल्ड हो गया, ठीक है, ठीक है। पहला कैटेगरी ये है। दूसरा कैटेगरी है आयनिक सॉलिड, ठीक है। आयनिक सॉलिड जो है इसका एग्जांपल है जैसे N A C L हो गया, ठीक है। ये आयनिक सॉलिड इसलिए क्योंकि ये टूटकर Na plus और Cl minus देगा, और कैसे जमे हुए हैं ये, Na plus के आसपास सराउंडिंग में Cl minus, फिर Na plus, फिर सराउंडिंग में Cl minus. So this is called as ionic solid. Metallic solid में एटम कैसे पड़े होते हैं, जैसे Na plus है उसके पास ये इलेक्ट्रॉन इससे निकाले क्योंकि मेटल इजीली इलेक्ट्रॉन दे देते हैं, ठीक है, Na plus ये इलेक्ट्रॉन। तो इस तरह से मेटल में क्या होता है, बहुत सारे एटम्स होते हैं और बहुत सारे फ्री इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो इस वजह से मेटल में एटम एक दूसरे से बंधे होते हैं, ठीक है। तो मेटल को तो हम देखते पहचान सकते हैं, ठीक है। आयनिक सॉलिड जो आयन देता होगा वो आयन कैटेगरी में आ गया, आयनिक सॉलिड कैटेगरी में। एक तीसरा सॉलिड होता है कोवेलेंट सॉलिड।
कोवेलेंट सॉलिड की खासियत यह है कि इसमें लार्ज नेटवर्क होगा। अब लार्ज नेटवर्क अगर मैं एग्जांपल लिखूं कि किस किस में होता है, तो डायमंड में होता है, ठीक है, ग्रेफाइट में होता है, सिलिका में होता है, S I O two, ठीक है, सिलिकॉन में होता है, ठीक है। अगर मैं चौथा एग्जांपल लूं, इसके बाद जो लास्ट कैटेगरी है वो है मॉलिक्यूलर सॉलिड। मॉलिक्यूलर सॉलिड में कौन से आते हैं, तो चेकिंग करने का तरीका ये होगा कि पहले देखेंगे मेटल है या नहीं है, ठीक है, उसके बाद आयनिक सॉलिड है या नहीं है, और थर्ड कोवेलेंट सॉलिड के गिने चुने एग्जाम्पल, और उसके बाद रिमेनिंग सारे अपन किसमें रख सकते हैं, मॉलिक्यूलर सॉलिड में। इसमें फोर्स कौन सा होता है, इसमें फोर्स होता है van der Waals force, ठीक है, और वांडरवाल फोर्स में ही हाइड्रोजन बॉन्डिंग आ जाती है, ठीक। तो इसमें मॉलिक्यूलर सॉलिड में हम एग्जाम्पल कौन कौन से लेंगे कि मॉलिक्यूलर सॉलिड में जैसे मैं ले सकता हूं जिनमें वांडरवाल फोर्स, जैसे सॉलिड कौन कौन से, iodine solid, P four solid, acid solid. अब कैसे होगा ये आयोडीन कि आई टू का अगर मैं यहां पे एक मॉलिक्यूल ले लूं तो दूसरे आयोडीन के साथ ये वांडरवाल फोर्स से जुड़ा हुआ रहेगा, and since its molar mass is high, तो जैसे जैसे मोलर मास बढ़ता है वैसे वैसे वांडरवाल फोर्सेस बढ़ते जाते हैं। तो बहुत ज़्यादा वांडरवाल फोर्सेस होने के कारण आयोडीन सॉलिड स्टेट में होता है। सेम चीज पी फोर में होगी, सेम चीज एस एट में होगी, ठीक है ना। अगर अपन ड्राई आइस का एग्जाम्पल है, ड्राई आइस जिसको हम बोलते हैं सी ओ टू, इसमें भी इसी तरह का फोर्स पाया जाएगा, ठीक है। आर्गन सॉलिड ले लें, उसमें भी इसी तरह का फोर्स पाया जाएगा, ठीक है ना। इवन वाटर सॉलिड ले लें, इसी इसमें भी इसी तरह का फोर्स पाया जाएगा, एज बॉन्डिंग। तो पॉइंट ये है कि क्वेश्चन हमसे पूछ रहा है, और जैसे सिलिकॉन का स्ट्रक्चर मैं लूं, डायमंड का स्ट्रक्चर आपको पता होगा इस तरीके से कार्बन टेट्राइडल मैनर में ये डायमंड का स्ट्रक्चर है, ठीक है। ये मैंने किसका स्ट्रक्चर बनाया, डायमंड। ग्रेफाइट का स्ट्रक्चर भी कार्बन का एलोट्रॉप है, ठीक है। और ग्रेफाइट का स्ट्रक्चर मैं बना दूं इस तरीके से होता है ये, ठीक, लेयर्ड स्ट्रक्चर होता है ग्रेफाइट का इस तरीके से। और ऐसी ही लेयर में नीचे बना दूं सेम, ठीक है, इस तरीके से। और इनके बीच में तो वांडरवाल फोर्स होता है, लेकिन ये एक नेटवर्क की फॉर्म में होता है, ठीक। एस आई ओ टू का स्ट्रक्चर अगर मैं बनाऊं तो सिलिकॉन, फिर ये ऑक्सीजन, फिर ये ऑक्सीजन, आगे टेट्राइडल मैनर में ये सिलिका का स्ट्रक्चर है एस आई ओ टू। तो कोवेलेंट सॉलिड के बारे में बता रहा हूं कि एक लार्ज चेन होती है एटम्स की और ये एक नेटवर्क की फॉर्म में पाया जाता है। तो अगर मैं सिलिकॉन देखूं तो सिलिकॉन में टेट्राहेड्रल मैनर में इस तरीके से सिलिकॉन एक लंबी चेन में चला जाएगा, यहां से फिर आगे ये सिलिकॉन, ये सिलिकॉन, ये सिलिकॉन, ठीक, इस तरीके से आगे सिलिकॉन। तो जिनमें नेटवर्क पाया जाता है वो क्या कहलाते हैं? Covalent solid. और जहां पर ये इस तरह की जो मॉलिक्यूल है ये मॉलिक्यूलर सॉलिड जिनमें वीक वान डर वाल फोर्स हो या एज बॉन्डिंग हो। तो अपन आ जाते हैं क्वेश्चन पे। क्वेश्चन पूछ रहा है कि which is covalent crystal in solid state. तो आयोडीन के बारे में सॉलिड आयोडीन में कौन से फोर्स होते हैं? Van der Waals force. तो ये मॉलिक्यूलर सॉलिड कैटेगरी में आ जाएगा। मैंने सिलिकॉन का स्ट्रक्चर बना दिया, इसमें एक नेटवर्क है, कौन सा नेटवर्क कहलाता है ये? कोवेलेंट नेटवर्क, ठीक है। तो कोवेलेंट नेटवर्क की वजह से ये आंसर होगा हमारा सिलिकॉन। सल्फर में वान डर वाल एसिड फॉर्म में होता है, तो इसमें वान डर वाल फोर्स है, तो ये भी कौन सा सॉलिड है? मॉलिक्यूलर सॉलिड, ठीक। फिर फास्फोरस में पी फोर है, इसमें भी वान डर वाल फोर्स है, तो this is also molecular solid. तो यहां हमें पहचानना था कि which one is covalent crystal in solid state, the answer is silicon, ठीक।